कि 11 में क्या दिया कुछिन नुबर 11 में एक्सपाइट फूट बड़क लिमिटेड हैस प्रिपेड दा फॉलॉइं सेल्स बजेट फर फॉर्स फाइमन्स का इन्फॉमिशन जनवी प्रिपरी मार्श एप्रेल में तो पहले इसको ड्रॉप करना चार्ट यह है 11 इसको चार्ट ड्रॉप करो प्रडेक्शन बजेट जैनवरी फिबरी मार्च एप्रेल में तक की इन्फॉर्मिशन दिया तो युनिट कितना है 10, 15, 12, 10, 9, 10,000 चेंज 12,000 चेंज 10,000 चेंज 10,000 चेंज 9,000 चेंज ओपनिंग क्लोजिंग इसा बनाते है the inventory of inventory means stock of finished product at the end of every month end means closing is equal to 25% of the sale estimated for the next month next month का कितना है सेल 25% है विलके बोले तो जो closing stock है वो किस तरह से है next month का 25% तो 15,000 जन्वरी का कहा से आएंगा जन्वरी का से आएंगा जन्वरी का सब्सक्राइब से आएंगा तेके 15,600 इंटो 25% हो मच 3,900 12,200 इंटो 25 हो मच 3,050 12,200 इंटो 25% में 3,500 12,600 10,400 25 इंटो 25% में 2,600 9,800 का 25% 2,350 तेके इसमे कुछ नहीं एक जन्हें लेते क्योंके नेग से नहीं ने थेसमे कुछ नहीं जन्हें इस दा भ्लंक ब्लंक भ्लंक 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 पांडा़ ग्लेइटेस कलोसिं प्लोसिं स्लक सार नेट्स पेशाoit य का अजले मार्स में उपनिग, मार्स का क्लोजिंग अपरेल में अपनिग, अपरेल का क्लोजिंग नहीं दालते, क्योंकि कोई इन्पमेशन नहीं है दो, यहाँ पर कैसे आएंगा आपको जैनुविरी का उपनिंग स्टाउक, तो यहाँ पर मेंचन किया, प्रॉबलम में, अन फिर्स, On January 1st 1993, there were 2,700 units of products in hand. In hand means opening stock. There is no work-in-products at the end of any month. So, कोई work-in-products नही एंट तो directly opening stock इतना जनवरी का 2100. इसको आद करो 10,800+, 3,900- 2,700, 12,000 is the answer. इसको करो इसके बाद फर्दर यह तो था प्रडेक्शन बजट अब अपने को मैटिरियल बजट बनाना है तो एवरी यूनिट्स आफ एवरी यूनिट्स आफ प्रडेक रिकुआर्ट टू टाइपस आफ मैटिरियल इन दा फॉलाइंग कॉंटिटी मैटिरियल ए में 4 यूनिट्स आफ मैं 5 यूनिट्स rec Anfang जैने फीब्राइपस आफ मैं तो ट्यूट सब्याइपस आफ में फेवरी का मार्च एपस आप यूनिट्स तो फिर्स्ट में कितना हैं एक के कितना है फोर रूपीज बी का फाइव रूपीज तो रॉअ मेटर ले रॉअ मेटर बी जैनवरी फिबरी मार्च अपरिलिक लिए और फाइव रूपीज प्रिए फाइव फाइव इंटू फाइव रूपीज तोटल कितना हो गया 48,000 14,750 इंटू फाइव 14,750 इंटू 4 करे तो कितना हो या 59,000 ऐसे इसको इसको करे 11,750 इंटू 4 47,000 ऐसे इसको भी करो 10,250 इंटू 4 41,000 इसको भी 12,000 इंटू 5 60,000 फेब्रेरी का 14,70 14,750 इंटू 5 73,750 11,750 इंटू 5 58,750 10,250 इंटू 5 51,250 बराबर है ठीक है तो यह उपनिंग यह उपनिंग के यह सेल्स यूनिट सागे अपने को मैटियल बजट के लिए अब ओपनिंग क्लोजिंग नहीं मालूम क्यूंकि प्रॉब्लम में दिया नहीं तो इ नेक्स मन के लिए, नेक्स मन से लेकर आना, कैसा लेकर आज़ो इसको, ओके, material, budget for product A, A, product A का material budget, material budget, ठीक है यहां पर पर परिकुलर हमाश जैनुवरी फेबुरी मार्च और अप्रेल ठीक है यहां पर थिमेटेबुर्ड मार्च और अप्रेड अप्रेल टीक है यहां पर अस्टिमेट अप्रेड ग्यांवरी मार्च यहां पर श्तिमेट अच्छ में किया रहता हूँ? units not sell estimated units उसके बाद closing opening टुटल लिखना है लिखो हूँ अदर्वाइस में लिखो देन number of unit purchase ठीक है closing opening number of unit purchase मेटिल हमेशा purchase करना बड़ता है ठीक है answers क्या क्या है 48 59 47 41 okay tally करें बात कितना है 48,000 इतने units है and ये 59,000 and this one 47,000 and 41,000 okay इसका कितना है 60,000 then 73 750 then 58,000 750 then 51,000 250 opening closing कैसा मान में करते है same as material equal to one half means half of the next month's productions are to be in hand next month में जो भी production हो रहा उसका कितना percent है half है in hand means at the end of every month in means closing stock okay the requirement was met 1st January 1993 prepare material budget for first quarter only three months का बनाना है in a logical form में next month का half next month का half means next month का half कितना हैगा 40 अच्छा इसका half इसका भी next month का half next month का half ये तो 20,500 हो जाएगा half means इसका half करो 20,000 23,500 इसका half करो 29,000 450 sorry 29,500 इसका ओपनिंग क्लोजिंग क्या है next month में ऊपनिंग हो जाएगा वो 29,500 23,500 इसका ओपनिंग ये तो ओपनिंग नहीं दालते हैं यहां पर ओपनिंग का हैंगा 48,000 December में हो था 24,000 किसमें December में Half December का closing क्या हो जाएंगा December का closing क्या हो जाएंगा January में opening How much? 24,000 तो ऐसे यहां पर भी करो Half Half कितना हो रहा Half half closing 73,750 divided by 2 36,000 875 Okay Next इसका भी 58,000 750 divided by 2 करे तो 29,000 375 51,250 divided by 2 करे 25,000 625 इसमे कुछ नहीं आएंगा तो closing means next month में opening Okay तो 36,875 next month में opening होता और यहां पर 29,375 यहां का closing कैसा वाल में करते हैं यह 30,000 December में जाएंगा 50% किसमें? किसमें? December में तो वो December का होता जन्वरी में opening में उपनिंग मोद होता इसको तीके अब टैली करो 48,000 प्लस 29,500 मिनस 24,000 तोटल कितना ओरा? 53,500 59,000 प्लस 23,500 मिनस 29,500 53,000 ओकि next 47,000 प्लस 30,500 मिनस 23,500 44,000 ओकि next यहां पर 36 आट करे 30 मानस करे 66,875 बस यह रहेंगा यहां पर 73,750 प्लस 29,375 मिनस 36,875 66,250 तो 58,750 प्लस 25,625 मिनस 29,375 करें तो 55,000 उसके बाद अब इसको आप A का और B का तोटल कर लो A में कितना ओरा? B में कितना ओरा? B का देखो 55,000 प्लस 66,250 प्लस 66,875 अबराल कितना ओरा? 1,88,000 1,88,125 ऐसे यह लिखेंगे 53,500 प्लस 53,000 प्लस 44,000 तोटल 1,50,500 अबराल कितना ओरा? अबराल कितना ओरा? इस तरह से करते हूं ठीक है? 1,88, 825 यह यह कितना है? 1,50,000 अबराल कितना ओरा? अबराल कितना ओरा? जबराल कितना ओरा?